हमारी जो कोर्स शुरू हो रही है उसके लिए मैं सारी डिवाइन सोल फैमिली को बहुत बहुत इनविटेशन देना चाहती हूँ, डिवाइन इनविटेशन। हमने सोचा नहीं हमने ऐसे कोर्स कराएंगे, पर बहुत लोगों की रिक्वेस्ट आया, क्योंकि हीलिंग करना मतलब आप खुद का ही कर पा रहे हैं, पर आप घर वालों का और खुद के सदा काल के लिए ऑलवेज अपने ऊपर वर्क करने के लिए कोर्स की जरूरत पड़ती है। उसी कला को, उसी टूल्स एंड टेक्निक को जानने की जरूरत पड़ती है। तो डिवाइन सोल फैमिली की बहुत सारे रिक्वेस्ट ने हमें बाध्य किया हम थोड़ा सा इसके ऊपर विचार करें।
तो ये सुंदर सा
और कोर्स में हमने चार चीजों को कंबाइंड किया। It's a very beautiful combination. इसके बाद भी हमारी नए नए कोर्स आएंगे। जितनी भी हमारी रिसर्च है और हमारी शिक्षाएं भगवान से प्राप्त हुई है उसके ऊपर, क्योंकि अभी जो समय आ रही है उसमें हीलिंग बहुत ही एक पावरफुल टेक्निक है। और मैंने जैसे पहले भी बताया, healer of the healer God है, उसी ने आपको हीलिंग की रेस भेजते हैं और उसी के द्वारा ही आपको खुद को और दूसरों को हील करना है। सिर्फ एक टेक्निक और प्रोसेस के थ्रू हम जाते हैं तो वो एक हीलिंग कहलाते हैं, पर main person, main healer God ही है, because he is a holy spirit, supreme pure soul. तो Cord-Cutting की <clears throat> हीलिंग कैसे करेंगे, ग्राउंडिंग मेडिटेशन, ग्राउंडिंग हीलिंग किसी को और खुद को कैसे करेंगे, past life regression and present life regression आप कैसे करेंगे, ये कोर्स में छह दिन की कोर्स में हम 90 मिनट्स के एक एक सेशन होगा, हम बताते जाएंगे। ये वीडियो हम क्यों बना रहे हैं, because बहुत लोगों की पर्सनल मैसेज आते हैं, ताकि हम सबको अच्छे से बता पाए, इसलिए हमने ये वीडियो बनाया। Cord-Cutting एक यूनिक चीज है जो मैंने अपने लाइफ में समझा, जाना और बहुत सारी सोल के लाइफ में उसको प्रयोग करके देखा। Cord-Cutting it not means सिर्फ नेगेटिव पीपल के साथ आपकी Cord-Cutting रहता है। कभी-कभी तो हमारी बाउंड्री अच्छा नहीं होता है तो हमको पता भी नहीं चलता। हम बाजार में गए, हम कोई फंक्शन में गए, हमको कॉर्ड अटैच हो जाते हैं।
इवन आपकी बहुत क्लोज मेंबरशिप फैमिली की, आपके पार्टनर की, अदर्स पीपल जो आपने, आप उनके साथ मिले रहे, वो सबके साथ आपकी कॉर्ड अटैचमेंट होना हो सकता है। मे बी आपके लिए कोई सोचता होगा, आप उनके लिए नहीं सोचते हो, तो वो भी अननोइंगली आपके पास कॉर्ड आ रही है। तो उसको कटिंग करने की कब जरूरत होती है? जब हमारी प्रोटेक्शन शील्ड अच्छा नहीं होता है, हमारी हाई वाइब्रेशन नहीं रहता है, तब ये Cord-Cutting की जरूरत पड़ती है। ये Cord-Cutting हमें एनर्जी ड्रेन होने से, लीकेज होने से, अपने बेहतर लाइफ बनाने से और अपने जीवन में तरक्की करने से बहुत ही हीलिंग देते हैं ये Cord-Cutting सेशन। जैसे हम दुनिया में भी अम्बिलिकल कॉर्ड करते हैं, it is a operation, it is like operation, no? तो वैसे ही ये एनर्जी Cord-Cutting मतलब आप एनर्जी लेवल में आप ऑपरेशन कर रहे हो। वेरी इंटेंस सेशन, इसको समझना, परखना और एक हीलर की दृष्टि सबसे बड़ी चीज होती है। तो क्लास में सारी कुछ को हम पॉइंट्स को टच करेंगे और इसके गहराई में उतरेंगे।
ये कॉर्ड।
जब पॉजिटिविटी के साथ हमारी ये ऊर्जा रहती है तो वो बहुत अच्छी चीज होती है, पर जब attachment, grief, envy, jealousy, revenge, shame, fear, ये सारे चीज की कॉर्ड रहती है किसी के साथ, वस्तु के साथ हो सकती है, अपने बॉडी के साथ भी हो सकती है। किसी के अपने बॉडी के साथ है तो उसके ऑर्गन में डिजीज फैलेगा। तो कोई रिश्ते में हो सकती है, कोई चीजों के साथ हो सकती है। तो Cord-Cutting बहुत सुंदर चीज है जो आपको पूरा फ्री, फ्रीडम करेगा सोल को। जो चीज आपको बार-बार दुख दे रही है उस जगह पे आपकी Cord-Cutting बहुत नेसेसरी हो जाती है। और लव वंस के लिए जब Cord-Cutting करते हो तो उनके साथ आपकी सिर्फ नेगेटिविटी कट हो जाती है, क्योंकि सुप्रीम सोल बोलते हैं डिवाइनली रिलेशनशिप कभी कोई कॉर्ड नहीं बनता है और वो कभी कट नहीं कर सकते आप। डिवाइनली रिलेशनशिप को वो इटर्नल है, जैसे सोल इटर्नल है, जैसे सुप्रीम सोल इटर्नल है, ड्रामा इटर्नल है, वैसे divinely relationship soul to soul connection वो भी इटर्नल है, तो वो कभी कट नहीं किया जा सकता है, इसलिए वो कभी कट नहीं हो सकता है। इसलिए जब हम लव वंस के साथ भी Cord-Cutting करते हैं तो रिलेशनशिप डे बाय डे बेहतर से बेहतर होना शुरू हो जाती है, क्योंकि सारी नेगेटिविटी कॉर्ड खत्म हो जाती है और पॉजिटिविटी तो हम तो खुद ही डिवाइन है। तो जब हम ही डिवाइन है तो किसी के साथ रिश्ता रखना हमारी चॉइस होती है, डिवाइन चॉइस है ना। पर वो चॉइस जब नेगेटिविटी के साथ हम रखते हैं, कोई फियर में कोई रिश्ता रख रही है, कोई अटैचमेंट में कोई रिश्ता रख रही है, तब वो बहुत ही ब्लैक कॉर्ड बनती है, नहीं तो बहुत डार्क कलर की कॉर्ड बनती है। तो ये Cord-Cutting सेशन में हम कॉर्ड कैसे बनते हैं सिखाएंगे, कॉर्ड को कैसे काटा जाता है और आफ्टर कटिंग वो एक ऑपरेशन है, उसके बाद उसको कैसे हील किया जाता है वो हम सिखाएंगे। Cord-Cutting के बाद फॉरगिवनेस हीलिंग बहुत जरूरी है, क्योंकि एक कॉर्ड कब तैयार होता है? जब कर्मा क्रिएट होता है, तो वो कर्मा को रिलीज करना, फॉरगिवनेस भी एक बहुत सुंदर रिलीजिंग टेक्निक है। तो कैसे हम प्रॉपरली फॉरगिव करें कोई सोल को, सोल लेवल में जाकर, ताकि वो सोल में भी पेनिट्रेट हो जाए और हम भी फ्री हो जाए। तो Cord-Cutting पूरा सेशन के बाद हम फॉरगिवनेस हीलिंग सिखाएंगे। और इसके बाद हम जो करेंगे वो है कैसे हम फॉरगेटफुलनेस में जाए फॉरगिव करने के बाद, वो चीज को हम धीरे धीरे भूलते जाए। जब उसमें चार्ज रहेगा तब हम भूल नहीं पाएंगे। कोई भी चीज भूलने के लिए उसको पूरा उसका एनर्जी जीरो होना जरूरत है। तो जब तक जीरो नहीं हो रहा है मतलब अभी भी कॉर्ड अटैच है, हल्का वाला भी कुछ होगा। तो इस चीज को बहुत गहराई से हम क्लास में डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो हम Grounding Healing की बात करें, हमारी इस धरती पे आना, आने का हमारी मकसद ही है हम ग्राउंडेड हो जाए। एक तो ग्राउंडेड हम जब गॉड के साथ जुड़े रहते हैं बहुत ग्राउंडेड रहते हैं, हमारी माइंड बहुत अलाइंड रहते हैं तो हम ग्राउंडेड रहते हैं। बेसिकली माइंड जब डिसअलाइनमेंट में जाते हैं तभी हमारी ग्राउंडेडनेस कम हो जाता है, हम कम ग्राउंडेड हो जाते हैं, लेस ग्राउंडेड फील करते हैं। इरिटेशन, सैडनेस, ये सारी नेगेटिविटी ग्राउंडेड नहीं होने के कारण से बनती है। ज्यादा सा 90% डिजीज ग्राउंडेड नहीं होने से बनते हैं। तो ये ग्राउंडेड चीज को हम सीखेंगे कैसे। बहुत तरह की ग्राउंडेड होती है, physical grounding, mental grounding, energetical grounding. तो ये सारी ग्राउंडिंग प्रोसेस को हम सीखेंगे। तो इससे हम बहुत सारी डिजीज, बहुत सारी रिश्ते को हम बहुत मजबूत कर पाएंगे, हेल्थ को बहुत मजबूत कर पाएंगे। और तीसरा है past life regression.
Past life regression subject.
Very interesting actually वो एक हिप्नोसिस थेरेपी है। आपको हिप्नोसिस के थ्रू आपको ले, लेके जा, जाना होता है, क्लाइंट को ले, लेके जाना होता है उसी अवस्था में जिस अवस्था से उस घटना की शुरुआत हुई थी, क्योंकि सोल को सारा पता होता है, सोल नॉलेजफुल है, अंडरलाइन करेंगे, सोल नॉलेजफुल है, तो सोल को सारा कुछ पता होता है। तो एक प्रोसेस के थ्रू जब सोल जाते हैं, कॉन्शियस माइंड में उसको लगता है मैं तो कल का चीज भूल गया, तो मुझे क्या पता होगा पिछले का, पर एक्चुअली सोल को सारा कुछ पता होता है। तो जब वो हिप्नोटिक प्रोसेस में वो सारा कुछ सबकॉन्शियस माइंड में चला जाता है, अनकॉन्शियस माइंड में चला जाता है, इसलिए कॉन्शियस माइंड को बेसिकली पता नहीं होता है। तो जब सोल को हम हिप्नोसिस प्रक्रिया से लेके जाते हैं, वो एक टेक्निक है, तो वो आपको बराबर वो घटना तक लेके जाएंगे, वो खुद ही जाएंगे उस तक जहां से ये सारी घटना की सिचुएशन हुआ। जहां से मैंने सीखा पास्ट लाइफ, फ्रैंकली स्पीकिंग, उधर से पास्ट लाइफ में जाना सिखाया। पर जब मैंने इसको प्रैक्टिस करना शुरू किया और मेरी क्लाइंट के साथ मैं इसको इंटरेक्ट करने का शुरू शुरुआत किया, तो जैसे कि मेरी कोर चॉइस हीलिंग है, मैं बार बार बोलती हूँ, तो मैंने सोचा पास्ट लाइफ में जाना तो एक कहानी में जाना हो जाती है, उसमें उनकी हीलिंग क्या होगी। तो मैंने इसके साथ हीलिंग को भी जोड़ा। किसी को पास्ट लाइफ में लेके जाना नहीं है, सिर्फ उस कॉज को एकदम रूट कॉज से उसी जगह पे हील करना, ताकि उसके वर्तमान में उसकी इफेक्ट ना पड़े। तो कोई भी सिचुएशन जो हमारी होती है, ज्यादा से ज्यादा हमारी पास्ट कर्मा ही रहती है। हम past back baggage, past pattern, past repeating belief system, तो उसी में जाके हम उसको कवर अप करते हैं और उसको हील करते हैं। ये है आपकी इस लाइफ के प्रीवियस लाइफ, इसको बोलते हैं Past Life Regression.
और इसमें आपकी पूरा वो कॉज हील हो जाती है। After that present life regression. Present life मतलब इसी लाइफ की जो पास्ट लाइफ है आपकी, इसी लाइफ की जो पास्ट लाइफ, यानी इसके अंदर आपकी बहुत सारी चाइल्डहुड ट्रॉमा भी आ जाती है। कुछ भी आपकी घटना जो आपकी रूट कॉज है वो भी आपकी Present Life Regression में आ जाते हैं। वो सेम टेक्निक है, आपकी हिप्नोसिस है, पर थोड़ा सा इसको अच्छे से डील करना पड़ता है क्योंकि प्रेजेंट लाइफ है, मेमोरी बहुत फ्रेश है और इसको भी प्रोसेस, एक सुंदर प्रोसेस के थ्रू हम लेके जाते हैं और बहुत ही प्रॉपरली उसको हम टेक्निकली इसको हम हील करते हैं। और आफ्टर that हम देखते हैं हमारी क्लाइंट में कितना वो चीज पड़ा हुआ है, क्योंकि उनकी लाइफ में अभी वो सिचुएशन तो फिर से आएगा, क्योंकि यही जगत की नियम है। आपके अंदर जो भी पड़ा रहेगा वही दुनिया आपको दिखाएगा। पूरा वर्ल्ड हमारी मिरर है। तो उनकी लाइफ में अभी भी वो घटना घट रही है तो वो कैसे उसको रिएक्ट कर रही है, और चीजों को कैसे पूरा let go कर रही है और नया चॉइस कर रही है। क्योंकि कर्मा वही है जो आप आपकी पास्ट को फ्यूचर बना देते हो, वो आपकी कर्मा रिपीटिंग कर्मा बनती है। मतलब जो मेरी पास्ट है उसी को मैंने चेंज ही नहीं किया, उसी को मैंने वैसा ही वैसा रखा और प्रेजेंट में फिर से यूज किया, और जो मेरा प्रेजेंट होगा वही मेरा फ्यूचर होगा। तो कर्मा चेन इसको कहते हैं। जो मेरा पास्ट है उसको मैंने एज इट इज रख दिया, चेंज नहीं किया, उसको ही मैंने बार बार यूज करते गए। पर जब हम हीलिंग करते हैं, मेरी पास्ट को हीलिंग करते हैं, तो प्रेजेंट में हमारी ऑब्वियसली हमारी एक्शन, हमारी रिस्पॉन्स, हमारी पैटर्न सब कुछ अलग हो जाता है। और जब हम प्रेजेंट में अलग हो जाते हैं, हमारी फ्यूचर भी ऑब्वियसली अलग हो जाता है। तो ये है हीलिंग प्रोसेस के मैंने थोड़े थोड़े बताया, और आप लोगों के लिए हम ये हीलिंग की सारी सेशन लेके आए। उसके बाद भी मुझे बहुत कुछ सेशन लेके आना है, तो बेसिकली तो ये हम लेके आए। तो देखिए आप लोग इंटरेस्टेड है तो मैं इसको रिवील करने के लिए रेडी हूँ। डिवाइनली गाइडेड क्लासेस होगा, बिकॉज मैं बार बार बोलती हूँ, without divine we can not heal anybody. हम खुद को भी नहीं हील कर सकते, दूसरों को भी नहीं हील कर सकते। तो थैंक यू सो मच साथ रहने के लिए और ये सारी कोर्सेस में इंटरेस्ट दिखाने के लिए। मुझे लगता है ये कोर्सेस कोई एवल करके कोई अपनी फाइनेंस भी करना चाहते हैं, फाइनेंशियली वो हीलर बनना चाहते हैं, वो भी बहुत सुंदर चीज है। क्योंकि एक बार सोचिए कितने सारे जगत में काम है, पर जब आप एनर्जेटिक लेवल में किसी को ठीक कर रहे हो, उसको तो भगवान डबल डॉक्टर बोलते हैं। तो कितना सारा ज्ञान होगा ना उनके, वो रूट कॉज से चीजों को खत्म करती है। तो मैं भी उसको एमबीबीएस की डिग्री नहीं मिलता है, भगवान से जो डिग्री मिलता है उसका तो वर्णन ही नहीं किया जाता है। और जो आपको आनंद आती है प्रैक्टिकली, जब ये मेरी पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है, जब कोई ठीक हो जाता है इतना आनंद आता है, इसको मैं बोल के नहीं व्यक्त कर पाऊंगी आई थिंक। तो very beautiful and divine experience, इसको आप इकोनॉमिकली लेना चाहेंगे तो it is a very intellectual choice, I think so, very intellectual choice. Because देखो मनी भी बहुत सारा मनी की लेवल होती है, है ना। बाद में हम मनी का भी लाएंगे, मनी रिग्रेशन बोल के एक हमारी बहुत ही एक कॉम्पैक्ट मनी की डेवलपमेंट की रिग्रेशन होती है, मनी रिग्रेशन। उसमें हम बहुत सारा चीज हम कवर करते हैं, बाद में हम कभी लाएंगे उसको। पर ये जो हमारी ट्रांसफॉर्मेशन खुद का भी होते हैं और हम दूसरों का भी करते हैं, बहुत कुछ जानते हैं और इसको प्रोफेशनली जब लेते हैं, एक्चुअली हम लाइट वर्कर बनते हैं। और उस समय हमारी मनी भी देखो क्या कौन सी लेवल की मनी आ रही है। अब सोचो, just think about it, just think about it, I invite you, just think about it. ये आप देखें, एक शरीर को, शरीर की शक्ति लगा के मनी इनकम करना, वो भी एक लेवल की मनी है। एक अपने इंटेलिजेंट को बेच के मनी को, इंटेलिजेंट को लगा के मनी को लेना, वो भी एक लेवल की मनी है। हम्म, एक अपने मन मन को लगा के मनी को लेना, वो भी एक लेवल की मनी है। और एक आपकी डिवाइन एनर्जी को थ्रो करके बाहर मनी को अट्रैक्ट करना, वो तो हैप्पीएस्ट मनी है। I think so, I think it is happiest money. Hmm, तो मनी के भी अलग अलग एनर्जी है, तो आप कौन सी तरीके की मनी को अट्रैक्ट कर रहे हो वो भी आपकी एनर्जी के ऊपर डिपेंड करते हैं। आई थिंक, uh, वीडियो को ज्यादा और लेंदी नहीं करके मैं सबको इनवाइट करूंगी। It is a marvellous and very, uh, exciting, very depth knowledge है। इसमें आए और कोर्स करे और, uh, देखिए कैसे लगता है हील करने से और हील होने से। Thank you so much.